अगस्त को राहुल गांधी की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है। इससे पहले सभी पक्षों की ओर से सुप्रीम कोर्ट में जवाब दाखिल कर दिया गया है। राहुल गांधी ने अपने जवाब में कहा है कि उनकी अपील सेशन कोर्ट में लंबित है, उसमें सफलता की संभावना है, इसलिए दोष सिद्धि पर सुप्रीम कोर्ट रोक लगा दे। पूर्णेश मोदी ने सीधे उनका बयान नहीं सुना था, मेरे मामले को अपवाद की तरह देख राहत दी जाए। राहुल गांधी ने कहा कि उन्हें अभी तक किसी दूसरे मामले में सजा नहीं सुनाई गई है, इसलिए सिर्फ घमंडी नहीं कहा जा सकता है कि मैंने माफी नहीं मांगी है। राहुल ने कहा कि उनके खिलाफ दर्ज मामला दुर्भावना पूर्वक दर्ज कराया गया है, इसलिए उन्हें इस मामले में राहत मिलनी चाहिए। अगर राहुल गांधी की सजा पर सुप्रीम कोर्ट रोक लगा देता है तो उनकी संसद की सदस्यता भी बहाल हो जाएगी और वो 2024 का लोकसभा चुनाव भी लड़ सकेंगे। दरअसल राहुल गांधी के खिलाफ जो मामला चल रहा है वो बीजेपी नेता पूर्णेश मोदी की शिकायत पर दर्ज किया गया था। पूर्णेश मोदी ने कहा कि राहुल गांधी ने बिना वजह एक पूरे वर्ग को अपमानित किया और बाद में उन्होंने माफी मांगने से भी मना किया। दरअसल राहुल गांधी ने 13 अप्रैल 2019 को कर्नाटक के कोलार में एक चुनावी जनसभा में नीरव मोदी, ललित मोदी के साथ नरेंद्र मोदी का नाम लेते हुए कहा था कि इन सभी चोरों का सरनेम मोदी क्यों है। इस बीच कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी ने बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा है कि राहुल गांधी को संसद में आने से रोकने के लिए ये बीजेपी का हथकंडा है। बीजेपी राहुल की लोकप्रियता से डरी हुई है। पीएम मोदी और अमित शाह दोनों ही राहुल का सामना नहीं कर पा रही है, इसलिए संसद में उनके प्रवेश को रोका जा रहा। मणिपुर मामले को लेकर मोदी सरकार दबाव में दिखाई दे रही है। संसद से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक सरकार फंसी हुई है। इसी मामले को लेकर इंडिया गठबंधन का 31 सांसदों का डेलीगेशन राष्ट्रपति से मिला। इस डेलीगेशन में मणिपुर गए इंडिया गठबंधन के सभी 21 नेता भी शामिल किए गए थे, जिन्होंने राष्ट्रपति को वहां के जमीनी हालात की जानकारी दी। राष्ट्रपति से मुलाकात के बाद कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि राष्ट्रपति से हम मिले और जो घटना मणिपुर में घट रही है उस पर बातचीत भी हुई। इस दौरान खड़गे ने फिर दोहराया कि उन्हें संसद में बोलने से रोका जा रहा है, मेरा माइक बंद कर दिया जाता है, मुझे नहीं पता, मैं जब बोलने के लिए उठता हूं तो दो सेकंड में ही मेरा माइक बंद कर देते हैं। उन्होंने कहा कि चेयरमैन ने आश्वासन दिया कि जितना महत्व रूलिंग पार्टी को देते हैं उतना ही विपक्ष को भी देते हैं, लेकिन पता नहीं क्यों मुझे बोलने नहीं दिया जाता है, मेरा माइक बंद कर दिया जाता है। सरकार नहीं चाहती कि मणिपुर पर चर्चा हो। खड़गे ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मणिपुर जाना चाहिए था। बता दें, मणिपुर हिंसा को लेकर पिछले कई दिनों से विपक्ष लगातार सवाल उठा रहा है। संसद के मानसून सत्र में इस मुद्दे पर हंगामा जारी है। मणिपुर को लेकर लगातार दो दिन सुप्रीम कोर्ट में भी केंद्र और राज्य सरकार को जमकर सुनाया गया। Chief justice D Y Chandrachud ने नाराजगी जताते हुए यहां तक कह दिया कि तीन महीने तक स्थिति एफआईआर लिखने जैसी भी नहीं थी। राज्य सरकार की स्टेटस रिपोर्ट बताती है कि एफआईआर दर्ज करने में देरी की गई, लोगों के बयान दर्ज करने में देरी हुई, गिरफ्तारी कुछ लोगों की ही हुई। इससे हमें ये लगता है कि 4 मई से 27 जुलाई तक राज्य में कानून का शासन नहीं था। साफ है कि मणिपुर का मामला बीजेपी के लिए आगे भी मुसीबत बना रहे।
की शुरुआत से ही संसद में हंगामा मचा हुआ है। विपक्ष मणिपुर मामले में नियम दो सौ सड़सठ के तहत चर्चा की मांग कर रहा है। पीएम मोदी से सदन में आकर बयान देने की मांग कर रहा है, लेकिन पीएम मोदी पूरे सत्र में सदन में नहीं आए हैं। इस बीच आज लोकसभा में दिल्ली विधेयक पर चर्चा होनी थी, लेकिन लोकसभा की कार्यवाही पाँच मिनट ही चल पाई और शोर शराबे के बीच दिन भर के लिए स्थगित कर दी गई। अब इस पर गुरुवार को चर्चा होने की संभावना है। आज सांसद राघव चड्ढा ने कहा कि जो इस बिल का विरोध करेंगे, वो ही सही मायने में देशभक्त हैं। इस बीच कांग्रेस सांसद मनीष तिवारी ने कहा कि अविश्वास प्रस्ताव की स्वीकृति के बाद सरकार तब तक कोई विधेयक पारित नहीं करा सकती जब तक अविश्वास प्रस्ताव पर फैसला नहीं हो जाए। इससे पहले कि सभी विधेयक संवैधानिक रूप से संदिग्ध हैं, उन्होंने दावा किया कि अविश्वास प्रस्ताव स्वीकार होने के बाद लोकसभा या राज्यसभा में पारित किए गए सभी कानूनों की वैधता की जाँच अदालत करेगी, वे कानूनी रूप से पारित हुए हैं या नहीं। हंगामे के चलते लोकसभा स्पीकर भी आज सदन में नहीं आए। दूसरी ओर राज्यसभा में भी नजारा हंगामे भरा ही रहा। विपक्ष ने राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ से पीएम को बुलाने की मांग की, लेकिन सभापति ने साफ कर दिया कि मैं ये निर्देश नहीं दे सकता और दूँगा भी नहीं। इस बीच मणिपुर मामले में चर्चा कराने के लिए नियम दो सौ सड़सठ के तहत दिए गए सभी 60 नोटिसों को सभापति ने अस्वीकार कर दिया, जिसके बाद विपक्षी दलों ने राज्यसभा से वॉकआउट कर दिया। विपक्ष अपनी मांग पर अड़ा हुआ है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सदन में मणिपुर मामले में बयान। वहीं बीजेपी का कहना है कि विपक्ष इस मुद्दे पर बहस नहीं चाहता। सरकार नियम एक सौ छिहत्तर के तहत बहस।